चीन ने जिस तरीके से सरहद पर हमारे सैनिकों के साथ बर्बरता की है, जिसके बाद सभी देशवासियों के दिल में बदले की आग भड़क रही है। लोग चाइनीज प्रोडक्ट्स का बहिष्कार कर रहे हैं और चीन से व्यापारिक रिश्ते खत्म करने की बात भी कर रहे हैं। वहीं प्रदेश की स्टोन इंडस्ट्री भी इसके लिए पूरी तरह तैयार है। सीडीओएस के वाइस चेयरमैन अशोक धूत से खास बातचीत की हमारे संवाददाता बीके शर्मा ने।
राजस्थान की जीडीपी में स्टोन इंडस्ट्री का बड़ा योगदान है। इसमें हैंडीक्राफ्ट और इमारती पत्थर दोनों ही शामिल है। वर्तमान में किन परिस्थितियों को यह इंडस्ट्री सामना कर रही है और आगे क्या है योजना, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं सीडॉस के वाइस चेयरमैन अशोक धूत। आइए इनसे बात करते हैं। धूत साहब, काफी चुनौती का एक वक्त है और किस तरह से इस चुनौती से लड़ने के लिए आपने योजना तैयार की है?
ऐसा है कि हमने हमारे सीडॉस की तरफ से भी उद्यमियों को, व्यापारियों को सारे इंस्ट्रक्शंस बताए हैं कि किस तरीके से इस कोविड से बच कर के हम अपना उद्योग चला सकते हैं, अपना व्यापार कर सकते हैं। अभी lockdown हटने के बाद में करीब करीब सभी उद्योग शुरू हो गए हैं, लेकिन काफ़ी उद्योगों में मज़दूरों की कमी महसूस हो रही है। जो बिहार और यूपी के मज़दूर मंडियों में काम कर रहे थे, उनके जाने से भी उत्पादन पूरा नहीं हो पा रहा है। अब जैसे जैसे मज़दूर वापस लौटेंगे तो मेरे ख्याल से मैं सोचता हूँ दिवाली के बाद हालात सामान्य हो जाएंगे।
अभी डिमांड और सप्लाई की क्या स्थिति है?
अभी क्योंकि एक तो पिछले 2-3 महीने से प्रोडक्शन भी नहीं था और माल बिका भी नहीं, न कस्टमर आए न ग्राहक आए। अब जैसे ही lockdown हटाया है तो जो विभिन्न जगहों पर जो व्यापारी हैं मार्बल ग्रेनाइट के, वो माल खरीदने आ रहे हैं, क्योंकि पिछले 3 माह में जो उनके पास था माल, उसमें काफ़ी माल बिक गया। तो भी सप्लाई जितना प्रोडक्शन है उसी हिसाब से सप्लाई भी हो रही है।
अभी माइंस और प्रोसेसिंग यूनिट्स सभी जगह किस तरह का काम हो रहा है और प्रोडक्शन कितनी कैपेसिटी से हो रहा है?
अभी जो गैंगसो मशीन है प्रोसेसिंग की, उनमें करीब 100% जो पहले प्रोडक्शन था उतना नहीं हो पा रहा है, लेकिन करीब 50-60% प्रोडक्शन अभी हो रहा है।
और माइंस पे पर भी लेबर, दोनों जगह ही लेबर की कमी से प्रोडक्शन कम है। तो मैं सोचता हूँ अब जो लोग गांव चले गए यूपी या बिहार, हो सकता है कुछ लोग दिवाली से पहले आ जाए और कुछ लोग दिवाली के बाद आए। तो मैं सोचता हूँ कि दिवाली के बाद स्थिति सामान्य हो जाएगी।
अच्छा, एक्सपोर्ट मार्केट के क्या हाल चाल है? क्योंकि जिस तरह से ट्रांसपोर्टेशन, शिपिंग और सैम्पलिंग की भी जो प्रोसेस होता है वो सारा ठप है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी स्लो डाउन है एकदम। तो अभी क्या स्थिति है?
नहीं, अभी एक्सपोर्ट वापस होना चालू हो गया है और बंदरगाहों पे दूसरे देशों के जहाज़ आ रहे हैं। तो जो जो पुराने पेंडिंग ऑर्डर्स थे एक्सपोर्ट के वो एग्जीक्यूट हो रहे हैं अभी, और कुछ नए ऑर्डर्स भी आ रहे हैं, क्योंकि यूरोप में भी स्थिति सामान्य हो रही है और एक चाइना से काफ़ी बड़ा एक्सपोर्ट था पूरे वर्ल्ड में, वो थोड़ा कम हुआ है, तो उसका बेनिफिट इंडिया को मिल रहा है।
और चाइना को लेकर जिस तरह की भावनाएं हैं, क्योंकि बॉर्डर पर जो हालात हैं उनको देखते हुए यहाँ पर जो चाइनीज प्रोडक्ट का बहिष्कार का एक मुहिम चल रही है, तो ऐसी स्थिति में उसका क्या असर पड़ेगा खासतौर से स्टोन इंडस्ट्री पर?
नहीं, उसका देखिए, चाइना को भारत से एक्सपोर्ट भी है और इम्पोर्ट भी है स्टोन का, दोनों चीज़ें हैं। इम्पोर्ट कम है लेकिन एक्सपोर्ट ज़्यादा है। विशेष तौर पर ग्रेनाइट के ब्लॉक्स और मार्बल के ब्लॉक्स, सैंडस्टोन, ये ज़्यादातर एक्सपोर्ट होता है चाइना को। अब अगर दोनों देशों में तनाव की स्थिति होती है तो उससे एक्सपोर्ट प्रभावित हो सकता है।
Thank you sir. तो ये हैं अशोक धूत, सीडॉस के वाइस चेयरमैन। इनका कहना है कि corona के कारण मजदूरों का जो पलायन था उसके कारण स्टोन इंडस्ट्री में काम ठप हो गया, लेकिन अब धीरे धीरे वापस से लोग माइंस में भी और साथ साथ ही प्रोसेसिंग यूनिट्स में भी काम बढ़ने लगा है। साथ ही एक्सपोर्ट के ऑर्डर भी आने लगे हैं, पुराने ऑर्डर्स पे भी काम हो रहा है। कैमरामैन विजय मिश्रा के साथ BK Sharma, A1TV, Jaipur.